Prashant Dhawan now recently Pakistan ने अपनी ग्लोबल इमेज बचाने के लिए bangladesh से फाइनेंशियल एड मना कर दी। रिजेक्ट आनी है कि bangladesh कोई बहुत बड़ी रकम भेज रहा है पाकिस्तान को, कंट्री टू कंट्री बेसिस अगर हम बात करें, मगर bangladesh का मीडिया यहाँ पर यह रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान को मेन चिंता थी अपनी ग्लोबल इमेज की।
अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel. Hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम Suman है, आप देख रहे हैं Suman reactions। तो जी आज हम बात करेंगे अब bangladesh की पाकिस्तान को भेजे जाने वाली एड के बारे में। इसमें एक बहुत बड़ी रकम है जो कि bangladesh की जानिब से पाकिस्तान को दी गई है और साथ ही इसमें रिलीफ मटेरियल है जो कि पाकिस्तान को भेजा गया है उन फ्लड विक्टिम्स के लिए जो पूरी तरह इस फ्लड की वजह से मुतासिर हुए हैं। यहाँ पे पाकिस्तान का आधा हिस्सा तकरीबन जो है फ्लड की ज़द में आ चुके हैं। तो यहाँ पे जो एक नई न्यूज़, एक नई खबर जो है निकल के सामने आई है वो कहीं और से नहीं बल्कि इंडियन मीडिया में से निकल के सामने आई है कि पाकिस्तान ने bangladesh की जो एड है वो लेने से इनकार कर दिया है और वो जो एड है वो वापस bangladesh में भिजवा दी गई है, जो कि एक बिल्कुल फेक प्रोपेगेंडा है इंडियन मीडिया की जानिब से। और इंतहाई अफसोस के साथ कि इस टाइप का प्रोपेगेंडा हमेशा से किया जाता रहा है। पाकिस्तान जब एक था, bangladesh और पाकिस्तान एक थे, तब भी यही जो स्ट्रेटजी है india की जानिब से अपनाई गई थी और प्रोपेगेंडा जो वॉर है खेली गई, जिससे दोनों ठीक है, एक ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान दोनों के दरमियान जो डिफरेंसेस हैं वो क्रिएट किए गए, ठीक है। सो इसी चीज़ को लेके अभी भी india जो है काम कर रहा है, जहाँ कहीं भी उनको लगता है कि पाकिस्तान और bangladesh के रिलेशंस बेहतर हो सकते हैं इस चीज़ को देखते हुए, वहीं पर ही उनकी जो प्रोपेगेंडा है वो स्टार्ट, प्रोपेगेंडा वॉर जो है स्टार्ट हो जाती है और वो कोई मौका ऐसा नहीं छोड़ते कि ठीक है पाकिस्तान और bangladesh के दरमियान डिफरेंसेस पैदा हो सकें, ठीक है, हर जगह ठीक है पैदा करने की वो कोशिश करते हैं। अब एक नई चीज़ ये स्टार्ट हो चुकी है। इंडियन चैनल्स पे आप लोगों को ये वीडियोस लगी हुई दिखाई देंगी। यहाँ पे द हिंदू की जानिब से जो india का बहुत ही रीनाउंड किस्म का मीडिया आउटलेट है, उनकी जानिब से इस पे ठीक है बाकायदा रिपोर्ट किया गया कि पाकिस्तान ने जी एड वापस भेज दिया bangladesh को, जो कि एक टोटली फेक न्यूज़ है। अभी मैं आप लोगों को इसी तरह की एक फेक न्यूज़ शेयर करूँगी। वेल लेट्स सी कि ये क्या कह रहे हैं। अभी मैंने इनकी कोई बात नहीं सुनी, आप लोग सारी रिपोर्ट देखूँगी, देखते हैं किस हद तक इनकी बात सही है, किस हद तक झूठ है। रिपोर्ट पूरी देखनी है आप लोगों ने वीडियो देखने से पहले। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो मेरे चैनल को जल्दी से subscribe कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लास्ट में नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, लाइक का बटन सामने है उसे जल्दी से क्लिक कर दें। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो।
नमस्कार, welcome to world affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently Pakistan ने अपनी ग्लोबल इमेज बचाने के लिए bangladesh से फाइनेंशियल एड मना कर दी, रिजेक्ट कर दी। यहां पर आप देख पाओगे Pakistan rejects flood relief donation worth one lakh forty five thousand dollars from Bangladesh. Now यहां पर मैं ऐड कर दूं, one lakh forty five thousand dollars को आप अगर कन्वर्ट करोगे इंडियन रुपीस में तो रफली आप कह सकते हैं एक करोड़ पंद्रह लाख सोलह लाख के आसपास का अमाउंट बैठता है। तो अगेन ऐसा नहीं है कि bangladesh कोई बहुत बड़ी रकम भेज रहा है पाकिस्तान को, कंट्री टू कंट्री बेसिस अगर हम बात करें, मगर bangladesh का मीडिया यहाँ पर यह रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान को मेन चिंता थी अपनी ग्लोबल इमेज की, कि bangladesh एक ऐसा कंट्री जो पाकिस्तान से टूट के अलग हुआ है। और टूटने का रीजन आपको पता है क्या है? 1970 में बताया जाता है कि bangladesh को एक बहुत ज्यादा भीषण साइक्लोन ने हिट किया था। ईस्ट पाकिस्तान था उस वक्त bangladesh. ईस्ट पाकिस्तान के लोगों ने वेस्ट पाकिस्तान से बड़ी हेल्प मांगी, मगर वेस्ट पाकिस्तान ने हेल्प करने से मना कर दिया। तब जाकर शेख मुजीबुर रहमान खड़े हुए। bangladesh के लोगों को यह समझ में आ गया कि खुद का कंट्री इनको चाहिए होगा। और इवेंचुअली हमने देखा कि 1971 वॉर हुई और इंडियन मिलिट्री की डिसाइसिव इंटरवेंशन के बाद bangladesh पाकिस्तान से अलग हुआ। तो वो सब हिस्ट्री याद करके पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा एम्बेरेसिंग होगा कि bangladesh से ये आज के समय एड एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दे। इसके लिए अभी पाकिस्तान ने ये एड नहीं ली है। Even though United Nations officially कह चुका है कि पाकिस्तान में 16 मिलियन मतलब कि एक करोड़ साठ लाख बच्चे हैं जिनकी जिंदगी बुरी तरीके से इम्पैक्ट हुई है, इनकी एजुकेशन, इनका घर बार सब कुछ डिस्ट्रॉय हो चुका है। और टोटल लॉसेस की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान के इकोनॉमिक लॉसेस 40 बिलियन डॉलर से भी ऊपर जा सकते हैं। ये पाकिस्तान के मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने खुद कैलकुलेट किया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान ने bangladesh से हेल्प क्यों ठुकरा दी। और आप जान के हैरान होंगे कि एक टाइम था 2004 से लेकर आप कह सकते हैं 2021 तक, जब भारत ने भी 16 साल तक कोई भी फॉरेन एड एक्सेप्ट नहीं करी थी। फिर हमने अपनी पॉलिसी चेंज करी तो भारत ने भी 16 साल तक फॉरेन एड एक्सेप्ट क्यों नहीं करी। यहाँ पर जियोपॉलिटिक्स फॉरेन एड का क्या रिलेशन है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर ना जब हम बात करते हैं ना फॉरेन एड की, ना फॉरेन एड से आप समझ पा रहे होगे कि आप बस पैसे दे रहे हो, ये लोन का पैसा नहीं है, ये पैसा आपको वापस नहीं आने वाला, ये बस दान है। इसको लेकर इंडिया में और इवन बाकी कंट्रीज में बहुत डिबेट होता है। अब मैं वैसे आपको बताता हूँ, जब भी भारत में कुछ हम अकॉम्प्लिश करते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा रिमार्केबल कुछ हम बनाते हैं या फिर इकोनॉमी में आगे निकलते हैं, इसरो कुछ भी करता है, यूके से सिर्फ एक बात आती है, हम उनको फाइनेंशियल एड क्यों देते हैं, जबकि यूके बहुत ज़्यादा कम, कुछ मिलियन डॉलर्स फाइनेंशियल एड देता है, वो भी डायरेक्टली भारत सरकार को नहीं, इनके बहुत सारे जो एनजीओ हैं इंडिया में वो ये सब काम करते हैं इनकी एड पर। तो हमेशा आप देखोगे यूके में जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है ये पूछते हैं इनकी सरकार से कि जब इंडिया इतना स्ट्रांग हो गया तो इंडिया को हम फाइनेंशियल एड क्यों देते हैं। बीच में आपको याद होगा यूके ने एक तर्क निकाला था कि इंडिया ने 330 मिलियन डॉलर का स्टैचू ऑफ यूनिटी बना दिया। यूके ने 1.1 बिलियन पाउंड दिए थे इंडिया को। ये ऑफ कोर्स बात कर रहे हैं 2012 से लेकर 2016-17 के टाइम की। फिर इवन रिसेंटली मैं देख रहा था जब इंडिया ने यूके को सरपास कर दिया तो ज़्यादातर ब्रिटेन जलन के मारे या फिर फ्रस्ट्रेशन के मारे ये लिखते हैं कि इंडिया को अभी भी हम फॉरेन एड क्यों दे रहे हैं, उनको फॉरेन एड देना बंद करो, खुद पे खर्चो, उनको पैसा मत दो। जबकि आप जान के हैरान होंगे, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने 2004 में एक आप कह लीजिए अनस्पोकन पॉलिसी बना दी थी। ये पॉलिसी ये थी कि भारत सरकार डायरेक्टली किसी देश से फॉरेन एड नहीं लेगा। ये हमने शुरू किया था 2004 सुनामी के बाद। 2004 में सुनामी आई, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने कहा कि हम इस सुनामी से रिकवर अपने दम पे कर लेंगे, किसी देश की हमको आवश्यकता नहीं है। यहां पर आप देख पाओगे एक आर्टिकल आपको दिखेगा 2004 का, government refuses foreign aid to fight disaster. और उसके बाद एक के बाद एक डिजास्टर हुए। उत्तराखंड में बाढ़ आ गई 2013 में, उससे पहले कश्मीर में भूकंप आ गया था 2005 में, कश्मीर में फ्लड्स भी आए थे 2014 में। मगर इंडिया ने इन सब डिजास्टर्स के बाद भी, चाहे रशिया हो चाहे इसराइल हो यूएसए हो, directly government to government foreign aid नहीं ली। और तो और ये वो टाइम है जब हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उस वक्त थे प्रणब मुखर्जी साहब, इन्होंने डायरेक्टली यूके के मीडिया को कह दिया कि तुम फॉरेन एड क्या करते रहते हो, नहीं चाहिए तुम्हारी फॉरेन एड, तुम्हारी फॉरेन एड पीनट्स की तरह है, मूंगफली है, मतलब बहुत ज्यादा कुछ मिलियन डॉलर्स देते हो और उसके बाद बोलते इतना हो कि हमने फॉरेन एड दे दी, जैसे कुछ एहसान कर रहे हो हम पे। और यहाँ पे आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं कि भारत ने फॉरेन एड मना कर दी थी नेशनल प्राइड के इशू को लेकर। यहाँ पे आप देख पाओगे एक बहुत ही अच्छा द हिंदू का आपको आर्टिकल दिखेगा, प्राइड एंड फॉरेन एड, इसको पढ़िएगा। 2018 में आर्टिकल पब्लिश हुआ था, आज से चार साल पहले। यहां पर लिखा है कि बिल्कुल भारत ने फॉरेन एड नेशनल प्राइड के इशू को लेकर रोक दी कि हमको कोई ये क्यों कहे कि हम गरीब देश है, हमें हेल्प चाहिए, हम स्ट्रांग हो गए आप। अब देखिए हमें एज ए कंट्री कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स तो है, क्योंकि इकोनॉमिकली हमको बहुत ज्यादा लूटा गया, प्लंडर किया गया हमारी इकोनॉमी को, हमारा जो एक देश हुआ करता रहा उसको बांट दिया गया। और फिर जिन कंट्रीज ने हम पर राज किया था वो अगर हमको ये कह दे कि शायद हमको फॉरेन एड तुम्हें नहीं देनी चाहिए, तो कहीं ना कहीं एक कंट्री का स्वाभिमान जागता है। वो कंट्री कहता है कि खुद करेंगे, खुद खड़े होंगे, we will not accept foreign aid. मगर याद रखिएगा ये सब जो सेंटिमेंट है ना, ये किसी यूट्यूब वीडियो के comment सेक्शन में अच्छे लगते हैं, कहीं ट्विटर वगैरह पे कोई आदमी ऐसी कोई लिख रहा हो वहां पे अच्छे लगते हैं, इमोशंस वगैरह बह रहे हैं।
बट कंट्री लेवल पे ना आपको रैशनल होना पड़ता है, आपको प्रैक्टिकल होना पड़ता है। और बड़े देश आप देखोगे प्रैक्टिकल है, रैशनल है। इंडिया ने बाद में ये भी देखा कि यूएसए में जब हरिकेन कटरीना आया 2005 में और इंडिया ने कुछ एड सेंड करी यूएसए को, यूएसए ने एक्सेप्ट कर लिया। यूएसए ने ये नहीं कहा कि तुम गरीब कंट्री, तुम क्या हमारी हेल्प करोगे। यूएसए ने कहा कि ओके थैंक यू, एड ले ली। चाइना के यहाँ एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आया था 2008 में। चाइना हमसे उस वक्त भी काफ़ी आगे था, अब तो खैर बहुत आगे निकल गया, मगर उस वक्त भी चाइना बहुत आगे था हमसे। चाइना ने भी यहाँ पर यह नहीं कहा कि हमारे तुमसे बॉर्डर डिस्प्यूट है, हमारी इकोनॉमी बड़ी है, तुम क्या हमारी हेल्प करोगे। चाइना ने भी एड ले ली। और ये देखिए, आप कह लीजिए ज़्यादातर कंट्रीज में एक सिंपल पॉलिसी है कि अगर आपके यहाँ डिजास्टर आया है और कोई कंट्री आपको एड दे रहा है, अनलेस उस कंट्री के साथ कोई बहुत आपकी यू नो वॉर चल रही हो, दुश्मनी हो, वो अलग केस होता है, मगर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में कंट्रीज एड एक्सेप्ट कर लेती हैं क्योंकि वो ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे दी जा रही है। ये जो पॉलिसी है ना कि फॉरेन एड हम नहीं लेंगे सरकारों से, ये तोड़ी थी 16 साल बाद 2021 में, जब भारत में कोविड बहुत ज़्यादा फैल गया था। यहाँ पर आप देख पाओगे 2021 का आर्टिकल है कि India open to foreign aid, okay to buying from China. हमने फॉरेन एड एक्सेप्ट करी फ्रांस से, यूएई से, आपको याद होगा ऑक्सीजन के सिलेंडर आए थे, कोविड नाइन्टीन की डोनेशंस आई। सरकार ने कहा ठीक है पेंडेमिक फैल गया है, क्या करें। और फिर जैसे मैंने आपको बताया, यूएसए भी इंडिया से एड एक्सेप्ट कर रहा था, फ्रांस भी एक्सेप्ट कर रहा था अपने
ओके जी, ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है। इस रिपोर्ट में बाकायदा उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने जी एड जो है वो रिजेक्ट कर दिया है। यहाँ पे आई थिंक जो रिलीफ मटेरियल है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है और जो ठीक है पैसों की सूरत में एड थी उसको रिजेक्ट किया गया। वेल, इसको लेके जी अभी तक मैंने कोई पाकिस्तान मीडिया की जानिब से कोई बात नहीं देखी, कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं देखा। यहाँ पे सबसे पहली न्यूज़ जो है द हिंदू की जानिब से लगी है और उसके बाद जो इंडिया के मीडिया चैनल्स हैं उन्होंने इस चीज़ को लेके बात करना स्टार्ट की है। साथ ही इसी चीज़ को देखते हुए आप bangladesh के जो न्यूज़ मीडिया आउटलेट्स हैं, ठीक है, उन्होंने इस चीज़ को रिपोर्ट किया है। वेल, पाकिस्तान से मैंने ऐसी कोई न्यूज़ नहीं देखी। यहाँ पे जो ढाका ट्रिब्यून है उनकी जानिब से भी ऐसी कोई न्यूज़ अभी तक पब्लिश नहीं की गई है। वेल, जो कि ढाका ट्रिब्यून जो कि bangladesh का एक ऑफिशियल चैनल है उनकी जानिब से अगर इसको रिपोर्ट नहीं किया गया तो वेल इसमें आई डोंट थिंक कि इसमें कोई अथेंटिसिटी है, बिकॉज पाकिस्तान में जो सूरत हाल चल रही है, लाइक आपने देखा होगा कि पाकिस्तान का जो प्राइम मिनिस्टर है जो कि बिल्कुल भी जिसको पाकिस्तानी अवाम एक्सेप्ट नहीं करती और डिफरेंट कंट्रीज़ में जा रहे हैं और जहाँ भी जा रहे हैं उनसे जी कर्ज़ का जो है वो रिक्वेस्ट की जा रही है कि हमें जी डेब्ट दे दें, इतना डेब्ट दे दें एंड फ्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। तो अगर यहाँ पे bangladesh Pakistan को कोई पैसे दे रहा है तो आई थिंक इसमें पाकिस्तान को कोई इशू नहीं होना चाहिए। लाइक पाकिस्तानी ऑफिशियल्स को यहाँ पे आ, इन्होंने ईगो की बात की, प्राइड की बात की कि प्राइड जो है हर्ट होता है, ठीक है। जब आपकी आ, जो इकोनॉमिक सूरत हाल है इतनी डाउन जा रही है, लाइक फोर्टी बिलियन डॉलर तक जो नुकसान है वो पाकिस्तान वहाँ तक जा चुका है आलमोस्ट, ठीक है। एक काफ़ी बड़ा नुकसान है जो कि पाकिस्तान की इकॉनमी फेस कर रही है। तो ऐसे में अब bangladesh की एड पाकिस्तान को एक्सेप्ट करना टोटली बनता है। यहाँ पे इन्होंने काफ़ी अच्छा लॉजिकल लॉजिक पेश किया कि india में भी इस चीज़ को लेके काफ़ी, ठीक है, ईगो रखी जाती रही है कि जो आ, india की ग्लोबल सिचुएशन, ग्लोबल इमेज है वो ख़राब होती है, तो इसलिए उन्होंने काफ़ी देर तक जो फॉरेन एड है उसको एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन यहाँ पे जब भी इस टाइप की कोई नेचुरल डिज़ास्टर्स होते हैं तो कंट्रीज़ की जानिब से एड को एक्सेप्ट किया जाता है। यहाँ पे इन्होंने चाइना की मिसाल दी, फ्रांस की मिसाल दी और काफ़ी बड़ी बड़ी ऐसी स्टेबल कंट्रीज़ ने जी फॉरेन एड एक्सेप्ट की हुई है। तो यहाँ अगर फॉर एग्ज़ाम्पल पाकिस्तान की जानिब से इसको नहीं एक्सेप्ट किया जाता तो ये एक नॉर्मल सी चीज़ है, इसमें कोई इतनी बड़ी इशू वाली बात नहीं है। वेल, आप लोग इस चीज़ को कैसे देखते हैं? यहाँ एक स्पेशली ये चीज़ है कि अदर कंट्रीज़ की अगर एड एक्सेप्ट की जा रही है तो bangladesh की जो एड दी हुई एड है वो भी एक्सेप्ट होनी चाहिए, ठीक है। आप लोग इस चीज़ को आ, कैसे देखते हैं, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोगों को लास्ट में बताना है comment सेक्शन में। वीडियो को आप लोगों ने लास्ट में लाइक करना है, लाइक का बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लास्ट में शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो मेरे चैनल को जल्दी से subscribe कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लास्ट में नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हो तो आप मुझे Instagram और facebook का पेज है वहाँ पे जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। I will see you guys, till then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।